दोस्तों नमस्कार। आपने देश में ऐसे कई मंदिर देखे होंगे जहां देवी देवताओं को नारियल, प्रसाद और मिठाई आदि का भोग चढ़ाया जाता है, लेकिन क्या आपने ऐसे किसी मंदिर के बारे में सुना है जहां देवी को पेड़ों की पत्तियां चढ़ाई जाती है? जी हाँ, ये सच है। इस अनोखे मंदिर के बारे में ज़्यादा जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। दोस्तों, छत्तीसगढ़ के दंतेवाड़ा में स्थित मां दंतेश्वरी के मंदिर के बारे में तो आपने ज़रूर सुना होगा। शंखनी और डंकनी नदियों के संगम पर स्थित ये मंदिर देश की 52 शक्तिपीठों में से एक है। इस मंदिर के पास ही bhairav baba का मंदिर है। इस मंदिर परिसर के किनारे एक छोटा सा मंदिर निर्मित है जिसमें देवी की एक प्राचीन प्रतिमा स्थापित है। इस देवी को वन दुर्गा के नाम से पूजा जाता है। ये मंदिर इसलिए अनोखा है क्योंकि यहाँ देवी को फल, फूल या नारियल आदि नहीं चढ़ाया जाता, बल्कि देवी को पेड़ों की पत्तियां अर्पित की जाती है।
दंतेवाड़ा में देवी का एक अनोखा मंदिर है जिसे Dalkhai Mata मंदिर कहा जाता है। इस मंदिर की खासियत यह है कि यहाँ स्थापित देवी की प्रतिमा पर भक्तों द्वारा पेड़ों की पत्तियाँ अर्पित की जाती हैं। यही वजह है कि देवी को डालखाई माता कहा जाता है। स्थानीय आदिवासी कई वर्षों से देवी की आराधना करते आ रहे हैं।
दोस्तों, श्रद्धालुओं से पत्तियां स्वीकार करने के कारण ही इस देवी को Dalkhai devi के नाम से भी जाना जाता है। देवी की ये प्रतिमा काफी प्राचीन है। माना जाता है कि ये प्रतिमा 11वीं सदी के आसपास की निर्मित है। ये प्राचीन मंदिर दंतेश्वरी मंदिर के पीछे कुछ ही दूरी पर स्थित है। मां दंतेश्वरी के दर्शन के बाद श्रद्धालु bhairav baba और देवी वन दुर्गा के दर्शन करने यहाँ पहुंचते हैं। दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। ऐसे ही रोचक वीडियो देखने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।